So hey guys, bodybuilding में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो guys Arnold Classic 2024 finally guys complete हो चुका है एंड बहुत शॉकिंग रिजल्ट भी एंड बहुत एक्साइटमेंट से भरा हुआ है ये Arnold Classic 2024 का ये सीज़न निकला। बात बाकी सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस मैं आप लोग को जानना चाहूँगा कि आप लोग को ये वाला जो सीज़न है इसमें सभी कैटेगरी का जो लाइनअप है वो गाइस कैंसिल लगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। तो गाइज आप लोग को जैसे पता होगा कि मेंस ओपन bodybuilding के अंदर गाइज Hadi Choopan विनर रहे हैं एंड यहाँ पे गाइज उनके साथ में जो Samson Dauda के साथ में जो उनकी ऑन स्टेज केमिस्ट्री हम लोग को देखने को मिली वो तो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। अब ये चीज़ मैं पहले वीडियो से क्यों पॉइंट आउट कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोग को पता होगा कि Arnold Classic से फोर से फाइव वीक पहले दोनों के बीच में कॉन्ट्रोवर्सी हुई थी, जैसे कि आप लोगों ने देखी भी होगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये चीज़ तो क्लियर है कि भाई ऑन स्टेज उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है। हालांकि बीच बीच में ऐसा लग रहा था कि ऑन स्टेज कहीं ऐसा है, बट फाइनली यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। तो फाइनली गाइस पहले हम लोग बात करने वाले हैं क्लासिक फिजिक डिवीजन के बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा शॉकिंग रिजल्ट वहाँ पे हमारे सामने आए थे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस आप लोग को पता होगा कि क्लासिक फिजिक डिवीजन के अंदर Arnold Classic 2024 में वेस्ली विजर ने क्लासिक फिजिक डिवीजन का खिताब अपने नाम कर लिया एंड वाकई गाइस वो काफ़ी अमेजिंग कंडीशनिंग के साथ में आए थे एंड कंडीशनिंग तो गाइस वो हर बार ऑन स्टेज लेके आती हैं, बट गाइस यहाँ पे वो एक अच्छा खासा मसल मास के साथ में भी वो आ गए थे, यानी कि कंडीशनिंग प्लस मसल मास वो अच्छे साइज में भी आए थे। तो यहाँ पे गाइस एक बहुत बढ़िया एंड एक बहुत शॉकिंग रिजल्ट सामने आता है, वो ये होता है कि Arnold Classic से दो से तीन वीक पहले या एक वीक पहले भी सभी लोग ये प्रेडिक्ट कर रहे थे कि जो उर्स कैलिंस्की हैं वो सेकंड पर रहेंगे, वो गाइस उनकी प्लेसिंग सेकंड से खिसक के थर्ड पे आ जाती है। एंड जहाँ पे किसी ने भी ये प्रेडिक्ट नहीं किया होगा कि Ramon Dino इस कैटेगरी यानी कि इस बार फर्स्ट प्लेसिंग रहेगी, जैसा कि सबने प्रेडिक्ट भी किया होगा, वो फर्स्ट प्लेसिंग से खिसक के सेकंड प्लेसिंग पे आ जाते हैं। एंड जब गाइस सेकंड प्लेसिंग पे उनका नेम अनाउंस होता है तो लिटरली वो एक बार को खुद भी शॉक्ड हो चुके थे। एंड जब गाइज वो अपना अवार्ड लेने के लिए आ रहे थे तब गाइज जो उनके रिएक्शन है एंड गाइज जो उनका चेहरा थोड़ा मुरझाया गया था वो आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो। हालांकि ऑन स्टेज गाइज वो अवार्ड की या प्लेसिंग की डिसरिस्पेक्ट तो करते हुए कभी भी हम लोग को नज़र नहीं आते Ramon Dino, एंड ना ही I think so वो कभी हम लोग को नज़र आएंगे। बट गाइज जब वेस्ली विजर्स को उनका जो प्लेसिंग अवार्ड है यानी कि गोल्ड मेडल अवार्ड है वो गाइज दिया जाता है, तब गाइज आप लोग उनके Ramon Dino के जो रिएक्शन है वो आप लोग देख सकते हो। लिटरली वो गाइज हक्के बक्के रह गए थे, उनको समझ में नहीं आता कि आखिरकार ये क्यों कैसे क्या हुआ कि मिस्टर ओलंपिया में जो कंसिस्टेंटली सेकंड प्लेस अचीव कर रहा है वो Arnold Classic में कैसे हार सकता है, जबकि उस एथलीट से जो कि प्रीवियस ईयर ही टॉप फाइव से बाहर थे। तो गाइज हाँ ये चीज़ तो है, history repeat itself and ये Arnold Classic के इतिहास में दोबारा हो चुका है। एंड यहाँ पे गाइस वेस्ली विजर्स ने भी अपने रिएक्शन दिए हैं, तो उन्होंने क्या बोला है आप लोग उनसे खुद ही सुन लीजिए।
After something Literally unbelievable. I still can't believe it, but I'm incredibly happy. Not just did I win the show, but I also was awarded the prize by none other than Arnold Schwarzenegger himself. And him telling me that I'm a golden era bodybuilder, I mean, who else is more knowledgeable in that aspect than Arnold himself? So my, <laughs> I literally can't believe it. I can't believe how happy I am about this. It's gonna take me a lot of days to realize what happened. And I'm just so grateful for all of you guys, the incredible golden support. I can't fathom it into words. Just know that deep inside, I truly, truly appreciate it. And this is, yeah, basically one of the best days of my life, guys. Thank you so much, and I'm incredibly, incredibly happy.
And अब डायरेक्टली बढ़ते हैं गाइज व्हील चेयर कैटेगरी की तरफ, जहाँ पे गाइज टोटल मैं आप लोग को बताना चाहूँगा सेवन कॉम्पिटिटर्स थे, जिसमें से एक जो कॉम्पिटिटर है वो अपने इंडिया से भी गए थे, राजेश जोन भाई, जैसे कि आप लोग को पता ही होगा। तो गाइज यहाँ पे इंडिया ने भी अपनी एक हिस्ट्री क्रिएट कर ली है। एंड मैं आप लोग को बताना चाहूँगा दोबारा से, क्योंकि ऑलरेडी मैं कल वीडियो बना चुका हूँ इसके रिगार्डिंग, लेकिन गाइस मैं दोबारा से बताना चाहूँगा क्योंकि एक इंडिया के लिए बहुत प्राउड मोमेंट है एंड ये आठ साल के बाद गाइस मोमेंट आए, तो डेफिनेटली गाइस बहुत ही प्राउड होगा अभी सभी इंडियंस को राजेश जोन भाई पर। एंड गाइस मैं आप लोग को दोबारा से बताना चाहूँगा कि राजेश जोन भाई ने व्हील चेयर कैटेगरी के अंदर गोल्ड मेडल अचीव कर लिया है। एंड गाइस आठ साल के बाद ऐसा हुआ है, 2016 के बाद ऐसा हुआ है कि Arnold Classic से हमें कोई गोल्ड मेडल या फिर गाइज कोई मेडल ही अचीव हुआ हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गाइज, जब उनको अवार्ड दिया जाता है, जब उनकी अनाउंसमेंट हुई थी उनका नेम, तो लिटरली वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी हुए थे। लेकिन डेफिनेटली गाइज एक बहुत बड़ा प्राउड मोमेंट भी होता है एंड उसके पीछे की जो मेहनत होती है वो यहाँ पे आप लोग को दिखती हुई नज़र भी आ जाती है। तो या गाइज आप लोग राजेश जोन भाई को कमेंट सेक्शन के अंदर यार उनकी इतनी मेहनत के लिए कॉन्ग्रेचुलेट तो कर ही सकते हो। बात बाकी गाइज उनको जाके सपोर्ट भी करो उनके इंस्टा अकाउंट पे। तो गाइज अब बात कर लेते हैं डायरेक्टली मेंस फिजिक डिवीजन की तरफ। एंड गाइज मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि लिटरली गाइज इस बार का Arnold Classic का जो मेंस फिजिक का लाइनअप है वो सबसे ज़्यादा वीक लाइनअप है। जी हाँ गाइज, एंड आप लोग में से बहुत सारे लोग ये बोल भी रहे थे कि अगर मेंस फिजिक लाइनअप में अपने राहुल फिटनेस भाई को भी खड़ा कर देते ना, तब भी गाइज वो फर्स्ट या सेकंड प्लेसिंग अचीव कर ही लेते। लेकिन मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि इस बार जो Arnold Classic में मेंस फिजिक डिवीजन का जिसने अपना खिताब नाम किया है वो है गाइज डियागो मॉन्टेनेग्रो। एंड बहुत सारे लोग तो भाई ये भी कमेंट कर रहे थे कि ये ऑटोमेटिकली डियागो मॉन्टेनेग्रो कैसे भाई जीत जाता है। तो गाइज वो तो पता नहीं, बट गाइज उन्होंने कोई रिएक्शन नहीं दिए, लेकिन क्रियान होल्डन ने अपने साइड से रिएक्शन दिए हैं। तो उन्होंने क्या बोला है आप लोग उनसे खुद ही सुन लीजिए।
Got fourth place at the Arnold Classic. Uh, Obviously, you want to win, but fourth place on a six-week prep is not terrible. I'm still deciding if we're going to go do the, uh, the Arnold UK in two weeks. Stay tuned. Bye-bye.
तो जी हाँ गाइस, वो दोबारा से दो वीक के बाद आर्नोल्ड यूके में नज़र आएंगे। लेकिन गाइस अब बात कर लेते हैं सभी कैटेगरी पर राज करने वाले ओपन bodybuilding डिवीजन के बारे में, जिसमें कि गाइस Hadi Choopan ने ये प्रूफ कर दिया है कि मैं क्यों बेस्ट हूँ एंड मैं क्यों चैंपियन बताने लायक हूँ एंड चैंपियन बनाने लायक हूँ। तो यहाँ पे गाइस आप लोग देख सकते हो कि एंड इस बार जो गाइस उन्होंने इम्प्रूवमेंट करके मिस्टर ओलंपिया से Arnold Classic में आए, लिटरली बाकी काबिल तारीफ़ है। एंड उसी के बलबूते पे गाइस प्रीवियस ईयर के चैंपियन Samson Dauda को भी हरा के वो गाइस इस साल के न्यू Arnold Classic चैंपियन बन जाते हैं। एंड गाइस डेफिनेटली सिर्फ एक ही ऐसी कैटेगरी थी जिसमें देखने में थोड़ा सा दिल-, दिलचस्प था, जो कि गाइस Hadi Choopan की वजह से ये हुई थी। अगर Hadi Choopan का अगर इस लाइनअप से नाम हटा दें अगर सपोज करें तो, तो इस गाइस शो में कुछ बचता ही नहीं, क्योंकि गाइस अभी मैंने आप लोग को मेंस फिजिक का भी गाइस एग्जाम्पल दिया था, सबसे ब्रॉस्ट लाइनअप था Arnold Classic के हिस्ट्री का अभी तक का। एंड ऑल्सो गाइस बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे एंड उन्होंने उनके रिएक्शन मैंने देखे थे Ramon Dino वर्सेस जो, अ, वेस्ली विजर्स हुआ था कि इस बार ये Arnold Classic के अंदर जानबूझ के किया गया है, क्योंकि Arnold Classic में उतना ज़्यादा इस बार हाइप क्रिएट नहीं हुई थी जैसे कि पिछले साल हाइप क्रिएट थी। तो इस बार कुछ ना कुछ तो उनको ऐसा करना था ताकि इस बार का भी जो Arnold Classic का शो है वो दोबारा से हिट हो जाए इतने वीक लाइनअप के बावजूद भी, तो इसलिए ऐसा किया गया। वेल गाइस मेरे को तो ऐसा नहीं लगता, आप लोग क्या लगता है ऐसा कुछ हो सकता है, कमेंट करके बताना। लेकिन गाइज Hadi Choopan ने after show and after trophy जीतने के बाद में उन्होंने अपने रिएक्शन भी दे दिया। हालांकि गाइस वो अफगानी में कुछ बोल रहे थे एंड आप लोग को ही पता है भाई अफगानी तो हम समझने वाले नहीं हैं। वेल अगर आप लोग को आते तो आप लोग कमेंट करके बताना। तो मोस्ट प्रॉब्ली गाइस जितना मेरे को लगता है वो अपने सपोर्टर को बता रहे होंगे कि हमने ट्रॉफी अचीव कर लिया कि एंड हमने प्रूफ कर दिया कि मैं क्यों बेस्ट हूँ एंड आप लोग को फिजिक वगैरह कैसे लगी वो आप लोग बताना। एंड ऑल्सो गाइज वो अपने सपोर्टर्स को, उनके फैंस को वो thanks भी बोल रहे होंगे उनको इतना प्यार करने के लिए एंड उनको एक और मौका देने के लिए। एंड उसके साथ साथ हम लोग बात करें second place achiever Samson Dauda के बारे में, तो गाइज उन्होंने तो कुछ खास रिएक्शन नहीं दिए हैं, बस उन्होंने यही बोला है कि अपनी सेकंड प्लेसिंग आ चुकी है इस साल Arnold Classic के अंदर एंड अब हम इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस्ड नहीं रहेंगे कि कौन जीता कौन हारा। अब डायरेक्टली हम नेक्स्ट डेट जो कि Arnold Classic यूके के अंदर वो कॉम्पीट करने वाले हैं उस पर कॉन्सेंट्रेट करेंगे। तो ऐसा गाइस उन्होंने बोला है एंड यहाँ पे आप लोग साफ साफ इस कैप्शन में देख ही सकते हो। So well and also guys video के स्टार्टिंग में मैं बताना भूल गया जब मेंस फिजिक लाइनअप को मैंने कवर किया था, जब गाइज डियागो मॉन्टेनेग्रो का as a champion and first place achiever उनका नेम अनाउंस किया गया था, तब गाइज डियागो मॉन्टेनेग्रो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गए थे एंड इतने ज़्यादा इमोशनल कि भाई वो आर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर से गले मिलकर रोने भी लगे एंड वहाँ पे थोड़ा सा वियर्ड मोमेंट हो गया था, जैसे कि यहाँ पे अभी आप लोग देख ही सकते हो अपने स्क्रीन पर। तो ये किन किन लोगों ने भाई लाइव देखा था इसको आप लोग कमेंट करके बताना एंड जिन लोगों ने नहीं देखा तो डेफिनेटली आपका भाई है ना तो मैंने आप लोग को दिखा दिया। वेल, आप लोग कमेंट करके बताना आज की वीडियो कैसी लगी एंड ओवरऑल कैसा रहा गाइस आप लोग का एक्सपीरियंस इस साल के Arnold Classic का, आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। एंड जो मैंने गाइस, अ, Ramon Dino वाली चीज़, चीज़ बताई थी, लोगों को रिएक्शन बताए थे एंड लोगों का क्या कहना है उस पर गाइस आप लोग क्या रिएक्शन है वो मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। एंड चैनल पे पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ बहुत जल्दी bodybuilding से जुड़ी ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के साथ में न्यू वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय गाइस।